पाठ क्रमांक आठ, बीज। लेखक रामेश्वर दयाल दुबे। किसी नदी के किनारे एक बीज पड़ा था। बीज यानी सीड, नदी का किनारा यानी बैंक ऑफ़ द रिवर. वो बहुत छोटा था। वहाँ एक चिड़िया आई। वो चोंच मारकर बीज को खाने लगी। चोंच यानी बीक। तब बीज बोला, रुकी रहो रुकी रहो, ज़मीन में गड़ने दो, डाल पात होने दो, तब तुम मुझे खाना। रुकी रहो, यानी स्टॉप इट. गड़ना, यानी टू प्लांट। डाल पात, यानी लीव्स ऑफ़ ब्रांचेस। चिड़िया ची ची करती उड़ गई। कुछ दिन बाद पानी बरसा। पानी और धूप पाकर बीज में अंकुर फूटा। अंकुर, यानी यंग स्प्राउट। कुछ दिन बाद वहाँ एक बकरी आई। कोपले देखकर उसके मुँह में पानी भर आया। कोपले, यानी स्मॉल प्लांट। वो उन्हें खाने चली। तब कोपल ने कहा, रुकी रहो रुकी रहो, जड़ को गहरे जाने दो, पानी खाद खाने दो, तब तुम मुझे खाना। जड़, यानी रूट्स, गहरे, यानी डीप इनसाइड, खाद, यानी फ़ूड। बकरी ये सुनकर मैं मैं करती चली गई। थोड़े दिनों के बाद बीज एक छोटा सा पौधा बन गया। एक दिन गाय वहाँ आई। उसने पौधे को खाने के लिए मुँह खोला। पौधा, यानी स्मॉल ट्री। इतने में पौधे ने कहा, रुकी रहो रुकी रहो, डाल पात होने दो, पानी खाद खाने दो, तब मुझे तुम खाना। यह सुनकर गाय रंभाती हुई चली गई। रंभाती, यानी काउज साउंड। बहुत दिन बीत गए। उसकी डालें बड़ी बड़ी हो गईं। एक दिन फिर वही चिड़िया, बकरी और गाय वहाँ आई। उन्होंने एक दूसरे से पूछा, वो छोटा पौधा कहाँ गया? तभी पेड़ बोल उठा, मैं ही बीज हूँ, मैं ही अंकुर हूँ, मैं ही पौधा हूँ।
मैं ही पेड़ हूँ। अब मैं तुम सबके काम आ सकता हूँ। ये सुनकर सब खुश हो गए।